दोस्तों मान के चलिए आप एक indian railway में ac का वेटिंग टिकट बुकिंग करवा रखे हो, चाहे वो ac का waiting ticket first AC class में हो, सेकंड AC क्लास में हो या फिर थर्ड AC क्लास में हो, और ट्रेन चार्ट बनने के बाद वह ac का आपका वेटिंग टिकट कन्फर्म तो हो जाता है, लेकिन वह ac क्लास में कन्फर्म नहीं होता है, बल्कि वह SLEEPER CLASS में आके कन्फर्म हो जाता है। सपोज डैट दोस्तों मान के चलिए आपने एक indian railway में थर्ड AC में वेटिंग टिकट बुकिंग करवाए हुए हैं, लेकिन जब वह ट्रेन चार्ट बनता है, उस ट्रेन का चार्ट बनने के बाद आपका टिकट कन्फर्म तो हो जाता है, लेकिन जो आपने थर्ड AC में बुक करा रखा था वो थर्ड AC में कंफर्म नहीं होता है, बल्कि वह SLEEPER CLASS में कंफर्म हो जाता है। तब दोस्तों इसके बाद आप क्या करिएगा, क्योंकि दोस्तों एक्चुअली हुआ है एक मेरे सब्सक्राइबर के साथ, जो कि दोस्तों उन्होंने मेरे को इंस्टाग्राम पे शेयर किया है कि उन्होंने तो थर्ड AC में वेटिंग टिकट बुकिंग करवाया था, लेकिन ट्रेन चार्ट बन जाने के बाद उनका जो कन्फर्म हुआ वह दोस्तों एक SLEEPER CLASS में कन्फर्म हुआ, और उन्होंने मेरे को पीएनआर नंबर शेयर किया ताकि ये बातें मैं आप सभी के सामने रख सकूँ और बता सकूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कन्फर्म टिकट ऐप में पीएनआर नंबर डालने के बाद यहाँ पर जब मैं उसका पीएनआर स्टेटस चेक करता हूँ, तब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि उन्होंने थर्ड AC में वेटिंग टिकट बुक करवा रखा था, और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि बुकिंग स्टेटस वेटिंग था और थर्ड AC क्लास में था, लेकिन यहाँ पर जो कंफर्म हुआ है वह दोस्तों कंफर्म हुआ है, यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं SLEEPER CLASS में यहाँ पर कंफर्म हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों देख भी सकते हैं लिखा हुआ है journey realloted in lower class third AC to sleeper. तो दोस्तों मतलब कि from third AC to sleeper. तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन में भी लिख कर आ गया है, अगर आपका कुछ ऐसा होता है तो। तो बात है दोस्तों आखिरकार ऐसा हुआ क्या, और यहाँ पर हो तो गया है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक और बात है, मान के चलिए जो आपने थर्ड AC का वेटिंग टिकट बुकिंग करवा रखा है, तब तो थर्ड AC का ज़्यादा पैसा काटा होगा, मतलब कि ज़्यादा चार्जेस होगा SLEEPER CLASS के, क्योंकि दोस्तों SLEEPER CLASS में तो कम पैसा लगता है और थर्ड AC में ज़्यादा पैसा लगता है। तो थर्ड AC का उन्होंने पैसा दिया, लेकिन कन्फर्म जब SLEEPER में हुआ तो और पैसा इनको मिलना चाहिए, तो क्या मिला पैसा और इसके लिए क्या करना पड़ा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि ऐसा क्यों होता है और आखिरकार ऐसा अगर हो गया है तो क्या पैसे मिलेंगे और कितने मिलेंगे, और आप सभी के साथ भी अगर ऐसा हो जाता है तो आप लोगों को क्या करना है, क्योंकि दोस्तों इन भाई साहब के साथ हुआ है तो हो सकता है कि आप सभी के साथ हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात, अगर आप एक indian railway में train ticket बुकिंग करवा रखे हैं और अगर आपने AC क्लास का वेटिंग में टिकट बुकिंग किए थे, लेकिन अगर वह ट्रेन चार्ट बनने के बाद आपका SLEEPER CLASS में आ जाता है, मतलब कि दोस्तों आपने अपर क्लास में टिकट बुकिंग किया था और अगर वह उससे डाउन में चला जाता है, तो इसी को कहते हैं दोस्तों Downgrade होना, कि मतलब कि टिकट Downgrade हो गया है। आपने अपर क्लास में बुकिंग करवाया था और टिकट Downgrade हो गया है। अब सबसे पहले बात हम इसके बाद समझते हैं कि आखिरकार ऐसा हुआ क्यों। दोस्तों ऐसा तब और तभी हो सकता है जब आपने टिकट वेटिंग लिस्ट की स्थिति में बुकिंग करवाया हो। मान के चलिए दोस्तों कि अगर आपने एक indian railway में कंफर्म टिकट AC में बुक करवा रखा है तो ट्रेन चार्ट बनने के बाद आपका AC है तो Downgrade कभी भी नहीं हो सकता। कंफर्म टिकट Downgrade या फिर अपग्रेड कभी भी नहीं हो सकता है। जब भी अगर Downgrade या फिर अपग्रेड होता है तो वह एक वेटिंग टिकट ही होता है। मान के चलिए दोस्तों यहाँ पर उन भाई साहब ने अगर थर्ड AC में टिकट बुकिंग करवा रखा था तो उनका कंफर्म टिकट था नहीं, अगर कंफर्म टिकट होता तो ना ही तो Downgrade होता नहीं तो अपग्रेड होता। अगर उनका Downgrade हुआ है तो वो थर्ड AC में वेटिंग टिकट बुकिंग करवा रखे थे। तो ऐसा इसीलिए हुआ कि थर्ड AC में सारा कंफर्म टिकट बुक हो जाने के बाद सीट नहीं बचा होगा। ट्रेन चार्ट बन जाने के बाद थर्ड AC में सीट होगा ही नहीं, जिन भाई साहब का उनका कंफर्म किया जाए। लेकिन ट्रेन चार्ट बनने के बाद ऐसा पाया गया होगा कि SLEEPER Class में तो सीट खाली था, तो जब SLEEPER Class में सीट खाली था तो उन भाई साहब का थर्ड AC से आकर के SLEEPER में कन्फर्म कर दिया गया होगा। और जब भी SLEEPER में कन्फर्म किया जाता है तो ट्रेन चार्ट बनने के पहले ही संभावना हो जाता है और indian railway को पता चल जाता है, तो उनको पहले ही एक मैसेज आ जाता है, जो कि यहाँ पर इस तरीके से देख सकते हैं कि मैसेज आ गया। तो दोस्तों अब होगा क्या कि ट्रेन चार्ट बन जाने के बाद अगर आपका AC का SLEEPER में पैसा मतलब कि SLEEPER में आ गया है आपका टिकट, तो अब क्या होगा, क्या पैसे रिफंड मिलेंगे? तो दोस्तों जी बिल्कुल पैसे रिफंड आपको मिलेंगे। मान के चलिए दो पैसेंजर आपने थर्ड AC में वेटिंग टिकट बुकिंग करवाया था जिसका किराया तीन हज़ार रुपया था, और अब मतलब कि पंद्रह सौ रुपया के पंद्रह सौ का एक किराया था, तो AC में बुकिंग करवाए थे थर्ड AC में, तो दो लोगों का तीन हज़ार रुपया था, लेकिन वह उस टाइम वेटिंग में था। अब ट्रेन चार्ट बनने के बाद आपका पाया जाता है कि SLEEPER में दोनों का दोनों टिकट कंफर्म हो गया होगा, जबकि SLEEPER का चार्जेस मान के चलिए कि एक एक हज़ार रुपया था, तो यहाँ पर आपको तो SLEEPER के अनुसार से दो हज़ार रुपया लगना चाहिए, लेकिन अब तो तीन हज़ार रुपया आप पेमेंट कर दिए होंगे। तो दोस्तों चिंता करने के बाद बिल्कुल भी नहीं है, एक हज़ार रुपया जो बचा अमाउंट है वो आपको indian railway रिफंड कर देगी, विद इन तीन से पाँच डेज के अंदर में आपको रिफंड हो जाएगा। तो दोस्तों इस बात को चिंता बिल्कुल भी मत करिएगा कि अगर मेरे साथ कभी भी ऐसा हुआ तो मैं क्या करूँगा। दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, अगर आपका ticket downgrade होता है तब दोस्तों पैसे रिफंड कर दिए जाते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता देता हूँ, अगर कभी भी टिकट मान के चलिए आप SLEEPER Class में वेटिंग बुकिंग करवाए हुए हैं और अगर टिकट बुकिंग करने के दौरान कंसीडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन पे क्लिक करते हैं, तब कभी कभी ऐसा क्या होता है कि आपका तो टिकट है SLEEPER में, लेकिन ट्रेन चार्ट बनने के बाद अगर AC में सीट खाली रहता है तो आपका SLEEPER से AC में दे दिया जाता है, लेकिन उस टाइम पे indian railway कोई पैसा बिल्कुल भी नहीं लेती है, यह सबसे अच्छी बात है। लेकिन अगर आपका ticket downgrade हो रहा है, चूंकि आपने AC के पैसे दिए हैं और जा रहे हैं SLEEPER में, तब तो AC का जितना पैसा ज़्यादा लगा है कट करके वो पैसे आपको रिफंड बिल्कुल मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि indian railway में टिकट अगर अपग्रेड होता है तो downgrade भी बिल्कुल किए जा सकते हैं, इसमें कोई बात बली नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप सभी के साथ ऐसा होता है तो बिल्कुल बिंदास रहिए, आपको पेमेंट मिल जाएंगे। और अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं तो बिल्कुल SLEEPER Class में ट्रैवल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जाना तो आपको डेस्टिनेशन एड्रेस तक ही है। तो दोस्तों अगर थर्ड AC में सीट नहीं रहा होगा इसलिए SLEEPER में उन भाई साहब का कन्फर्म हुआ होगा और पैसे आपको रिफंड बिल्कुल मिल जाएंगे, निश्चिंत रहिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप सभी के साथ ऐसा कभी हुआ है कि आपका ticket downgrade या फिर अपग्रेड हुआ है, और अगर हुआ है तब दोस्तों किस कंडीशन में था, वो टिकट वेटिंग में था या फिर कंफर्म होने के बाद भी ऐसा कभी हुआ है, ताकि मेरे को पता चल सके। हालांकि दोस्तों मेरा भी एक बार हुआ था, SLEEPER में मैंने बुक किया था, लेकिन ट्रेन चार्ट बन जाने के बाद वो टिकट जो है AC में कंफर्म हो गया था, मैंने वेटिंग लिस्ट में SLEEPER में बुक किया था। तो, तो मुझे प्लीज़ नीचे कमेंट करके बताइए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और चलिए फिर मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग भर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।